Yes, hello everyone, good morning all of you and welcome to the Global World Academy. आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं educational psychology के बारे में, शैक्षिक मनोविज्ञान के बारे में। आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करेंगे। हम लोग यहाँ पर एक PREVIOUS YEAR PAPER कंप्लीट करने जा रहे हैं जो कि आपका 21 अक्टूबर 2021 को हुआ था। इसमें जो सबसे फर्स्ट सेक्शन होता है डिसिप्लिन 1, उसके बारे में आज के सेशन में यहाँ पर डिस्कशन होने वाला है। ये वाला सेशन आपको केवीएस में भी हेल्प करेगा। फीमेल सुपरवाइजर की तैयारी यदि आप कर रहे हैं इसके साथ तो वहां पर भी आपको ये सब्जेक्ट जो है हेल्प करने वाला है। इससे प्रीवियस जो हमारी क्लास हुई थी जिसमें हम लोगों ने 20 नवंबर 2019 में जो educational psychology पूछा गया था वो पेपर डिस्कस किया था। इसका कंप्लीट प्लेलिस्ट भी अवेलेबल है ताकि बहुत ही कम समय में आप जो भी क्वेश्चंस यहाँ पर पूछे गए हैं उनको प्रिपेयर कर सकते हैं। इसका प्लेलिस्ट आपको कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ मिल जाएगा ताकि आपको ढूंढने में आसानी हो, आपका समय बचे और आप डायरेक्टली प्लेलिस्ट से वीडियोस को विजिट कर सकें। ठीक है, सेशन पूरा लास्ट तक देखिएगा। डिसिप्लिन 1 हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। कुछ और डिस्कशन हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करेंगे जो कि हमारा कनेक्टेड होगा हमारे सब्जेक्ट से। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन पर हम लोग यहाँ पर मूव करें हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिएगा, आंसर करिएगा। पहले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? शिक्षा नीति के अनुसार बच्चों को अक्षरों और संख्याओं का ज्ञान बाल विकास के निम्न में से किस चरण के अंतर्गत देना सर्वाधिक उपयुक्त यहाँ पर रहता है? आप क्वेश्चन अच्छे से पढ़ सकते हैं। सिंपल क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर इसको बोल सकते हैं क्योंकि आपको ध्यान होगा जो ये फर्स्ट सेक्शन होता है यहाँ पर आपसे जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं मोस्टली पूछे जाते हैं ईसीसी से रिलेटेड, आईसीडीएस क्या है, जो हेल्थ एंड न्यूट्रिशन तरीके हैं, टेक्निक्स है, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इसी बीच में एक क्वेश्चन ये पूछ लिया गया है कि जो हमारी शिक्षा नीति बोलती है, एजुकेशनल पॉलिसी बोलती है, तो यहाँ पर कौन सी स्टेज होती है जहाँ पर बच्चों को संख्या ज्ञान देना उपयुक्त हो जाता है? तो हम सभी जानते हैं ये होता है अर्ली चाइल्डहुड स्टेज, जहाँ पर बच्चों को खेल-खेल में सारी चीज़ें सिखा दी जाती है। और अभी आपको पता भी है बच्चों के लिए एफएलएन मेला वगैरह लगता है, है ना, जिसमें बच्चों को बताया जाता है, खेल-खेल में सारी चीज़ें सिखाने की कोशिश करी जाती है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। आई थिंक आपका क्वेश्चन नंबर 1 क्लियर होगा। और क्योंकि बाकी ऑप्शंस भी यदि आप देखें तो एडल्टहुड, चाइल्डहुड, एडोलसेंस और अर्ली चाइल्डहुड दे रखा था। तो संख्या ज्ञान शुरुआती समय में देना मतलब बच्चा अगर 3 साल की स्टेज में आ चुका है, that means this is the right time कि आप उसे जो है अब संख्या ज्ञान यहाँ पर दें, शब्दों का ज्ञान यहाँ पर देना स्टार्ट कर दें, किसमें, खेल खेल के माध्यम से। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 2 को देखिएगा और आंसर करिएगा। ट्राई करिएगा कि जितने क्वेश्चन आज हम लोग कंप्लीट करते हैं आप उनके सही आंसर कर पाएं। ठीक है, एक तरीके से आपका टेस्ट ही हो गया ये।
Question number two, the important things to remember is that every child is. हमें ये याद रखना ज़रूरी है या सबसे याद रखने वाली महत्वपूर्ण बात है कि प्रत्येक बच्चा अपने आप में यूनिक होता है, ऑर्डिनरी सामान्य होता है, प्रिडिक्टेबल होता है, जिसका हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये बच्चा इस प्रकार से व्यवहार करेगा, या फिर समान होते हैं, सेम होते हैं, सभी इक्वल होते हैं। तो हमारी जो साइकोलॉजी है वो हमें ये सिखाती है कि प्रत्येक बच्चा अपने आप में कैसा होता है, यूनिक होता है, विशिष्ट होता है, right. So correct answer is option number one. हर एक बच्चा दूसरे बच्चे से अलग हो सकता है, हर एक बच्चे में एक यूनिकनेस हो सकती है जो उसको दूसरे बच्चों से अलग करती हो, राइट। और इसी के साथ हमें हर बच्चे को पढ़ाना होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा, what is the full form of ECCE? ECCE का फुल फॉर्म यहाँ पर क्या है ये हमें बताना है। सिंपल सा क्वेश्चन है। Early care, educational care, early childhood, ये वाला सही हो गया है। और इधर भी अर्ली चाइल्डहुड लिखा हुआ है, इसने लिखा है केयर एंड एजुकेशन, इसने लिखा है course and education, that means कि सी वाला करेक्ट हो जाएगा। Early childhood care and education जो है ईसीसीई का यहाँ पर फुल फॉर्म होगा, राइट। नाउ क्वेश्चन नंबर फोर को देखिएगा, छोटे बच्चों में वृद्धि और विकास का व्यापक अध्ययन करने के लिए कौन सी विधि सबसे उपयुक्त होती है? देखो बहुत सारी विधियां होती है अध्ययन करने की, लेकिन जब हम लोग बात कर रहे हैं छोटे बच्चों की, ठीक है, यंग चिल्ड्रन की, तो किस विधि के थ्रू इन बच्चों का जो है हमें करना चाहिए, एनालिसिस करना चाहिए, अध्ययन यहाँ पर करना चाहिए। क्या बच्चों की एक बच्चे की दूसरे बच्चों से तुलना करना कंपैरेटिव मेथड हो सकती है, साइको एनालिटिक मेथड हो सकती है, स्टैटिस्टिकल हो सकती है या डेवलपमेंटल हो सकती है। तो हमने जब ईसीसीई को पढ़ा था, early childhood care and education को पढ़ा था, तो हमने ये चीज़ देखी थी कि बच्चों का जो अध्ययन किया जाता है वो डेवलपमेंटल मेथड के थ्रू किया जाता है। डेवलपमेंटल ज़्यादा कुछ बड़ी बात नहीं है, इसमें हर एक एस्पेक्ट को एनालिसिस किया जाएगा, that means physical domain, cognitive domain, mental, emotional, है ना, जो भी चीज़ें हमारी आ जाती है, ठीक है, सारे जो हमारे फैक्ट हो गए वो सारे डोमेन जो है डेवलपमेंटल मेथड के अंदर ही कंसीडर किए जाते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव को देखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पर है। छोटे बच्चों के विशिष्ट गुणों को देखते हुए प्री स्कूल शिक्षक निम्न में से कौन सी योजना बनाता है? While looking at the characteristics of young children, the preschool teacher can plan for. क्या पूछा है? छोटे बच्चों को देखते हुए प्री स्कूल के जो टीचर्स होते हैं, है ना, उन्हें क्या योजना बनानी चाहिए? विकास की दृष्टि से उपयुक्त गतिविधियां, एक्टिविटी यहाँ पर करवाए। Modification based on children's individual need, हमको पता है हर एक बच्चा अपने आप में विशिष्ट होता है, तो बच्चों की व्यक्तिगत आवश्यकताओं के आधार पर संशोधन किया जाए, है ना। जैसे कोई SYLLABUS सभी के लिए कॉमन है और स्पेसिफिक बच्चे को कोई नीड है तो वो उस बच्चे को प्रोवाइड होनी चाहिए, उसमें मॉडिफिकेशन होना चाहिए, दोनों चीज़ें बिल्कुल सही है।
संशोधनों के प्रति सम्मति यहाँ पर व्यक्त की जाए, रिफ्यूजल अगेंस्ट मॉडिफिकेशन मतलब असम्मति है ये, है ना, रिफ्यूजल बोला है मतलब असम्मति। तो यहाँ पर कोई भी मॉडिफिकेशन हुआ है, जैसे हमने यहाँ पर मॉडिफिकेशन किया तो इसने क्या बोला, उस चीज को क्या कर दिया जाए, उस चीज को रिफ्यूज कर दिया जाए, उसके प्रति मतलब उसको मना कर दो कि नहीं हमको कोई भी संशोधन यहाँ पर नहीं चाहिए। दैट मीन्स ये तो नेगेटिव हो गया, तो हमको पहला और दूसरा करेक्ट लग रहा है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नाउ क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पर है। बच्चों में नैतिक विकास को बढ़ावा देने के लिए प्रारंभिक बाल्यावस्था में शिक्षक के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा कार्य उन बच्चों को प्रशिक्षण प्रदान करने में सबसे ज्यादा इफेक्टिव होगा? इन्होंने क्या बोला है, बच्चों में हमें मॉरल डेवलपमेंट को बढ़ावा देना है, तो अर्ली चाइल्डहुड में हम लोग किस विधि का प्रयोग यहाँ पर कर सकते हैं, यही चीज पूछिए। सबसे पहले स्पष्ट नियम और कड़ी सीमा, ये यहीं से नेगेटिव हो गया, है ना, क्योंकि बच्चों के ऊपर आप नियम, रूल्स, रेगुलेशंस नहीं लगा सकते। भूमिका निर्वाह, रोल प्ले के माध्यम से बच्चों के व्यवहार को आप आकार देते रहें, बिल्कुल सही बात है, रोल प्ले करके। दंडनीय कठिन परिस्थितियों से गुजारना नेगेटिव हो गया, पुरस्कार दंड देना नेगेटिव हो गया। अब इस क्वेश्चन में आपने एक चीज नोटिस करी होगी कि हमने ना सारे ऑप्शंस पूरे पूरे नहीं पढ़े। हमारा ध्यान ना, जैसे अगर हम लोग हिंदी में पढ़ने वाले हैं, हम लोग को कोई डायरेक्टली हिंदी में पढ़ने की आदत है, तो मुझे रोल प्ले दिखा, ठीक है, और आकार देना मतलब मुझे इसमें नहीं जैसा वर्ड नहीं दिखा, ये मैंने स्कीमिंग यहाँ पर करी, इसमें मुझे बस स्पष्ट नियम दिखा तो मुझे लग गया ये गलत है, ये भी गलत है और ये भी गलत है, पुरस्कार दंड और दंडनीय कठिन परिस्थितियां पढ़ा। तो ऐसे ही आप कर सकते हैं अनटिल और अनलेस इसमें चार ऑप्शन ना हो। जैसे ये चार ऑप्शन हो गए तो चार स्टेटमेंट के साथ जो चार ऑप्शन आते हैं ना कि ए बी करेक्ट है, ए बी सी करेक्ट है, अगर ऐसा ऑप्शन नहीं है तो आपको ये तो पता चल गया कि इसमें से कोई एक ही करेक्ट होगा। और जब आपको रोल प्ले दिख गया और नहीं जैसा कोई वर्ड इस पर नहीं दिखा, दैट मीन्स यही आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और रोल प्ले की वर्ड भी होता है, हमेशा पॉजिटिव रहता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन को देखिएगा। किस आयु के दौरान बच्चों में चुटकी की पकड़ मजबूत होने लग जाती है, पिंसर ग्रिप मजबूत हो जाती है। अगर मैं बच्चे को बोलूं कि तुम इसको टाइट होल्ड करो, या बच्चे के हाथ में मैं पेन पकड़ा दूं, पेंसिल पकड़ा दूं, कलम पकड़ा दूं, कोई भी चीज़ पकड़ा दूं, मैं बोलूंगी तुम इसको टाइटली होल्ड करो, या बच्चे को पकड़ना आना चाहिए, उसके हाथ से स्लिप नहीं होना चाहिए, उसके हाथ से गिरना नहीं चाहिए। तो ये किस मंथ में आकर बच्चा थोड़ा पकड़ना सीख जाता है? नौ से बारह, छः से नौ, चौबीस से छत्तीस, बारह से अट्ठारह महीने। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वन, नौ से बारह महीने में बच्चा जो है चीज़ों को थोड़ा पकड़ना सीख जाता है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर वन अपना करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। बच्चों को मोटापे से बचाने के लिए माता-पिता को निश्चित अंतराल में कौन सा कार्य करना चाहिए? हम चाह रहे हैं कि बच्चे ज़्यादा मोटे ना हो, है ना, ओबेसिटी यहाँ पर ना हो, तो पेरेंट्स को क्या करें? पेरेंट्स बच्चों को बैलेंस डाइट में रख सकते हैं, नियमित कम आहार देना, एक दिन में तीन बार भोजन और कई व्यायाम आधारित खेलों में उनको शामिल करना, ठीक है। तो सबसे अच्छा है कि आप उसको बैलेंस डाइट दें, जो पौष्टिक आहार की सूची हमको दी जाती है केवल उसी को आप फॉलो करें, कितनी मात्रा में कार्बोहाइड्रेट, इतना प्रोटीन, इतना विटामिन, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो एक बैलेंस डाइट बच्चे की होना चाहिए, है ना। जंक फूड वगैरह से बच्चे को दूर रखें, कम से कम सेवन यहाँ पर करें, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में पानी लिए, जो भी चीज़ें होती है।
वो बैलेंस डाइट के अंदर यहाँ पर कंसीडर कर ली जाएगी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिएगा। बच्चों की आयु के अनुसार वृद्धि, विकास और सेहत परिभाषित करते हैं कि क्या? The age appropriate growth, development and wellbeing of children defines that. क्या डिफाइन करते हैं कि the children have a healthy lifestyle, बच्चों की लाइफस्टाइल स्वस्थ होती है, बच्चे सामाजिक, बौद्धिक, शारीरिक और भावनात्मक रूप से स्वस्थ होते हैं, बच्चों की ऊंचाई और वजन आयु के अनुसार है, बच्चे नियमित रूप से व्यायाम पर ध्यान दें। हमें क्या करना है, बस एक पॉजिटिव ढूंढना है। वृद्धि, विकास, सेहत सब चीज़ ये बताती है कि बच्चे सोशली, इंटेलेक्चुअली, फिजिकली, इमोशनली कैसे होना चाहिए, हेल्दी। ऐसा नहीं कि फिजिकल फिट दिख रहा है लेकिन मानसिक रूप से बहुत कमजोर है, इमोशनली स्टेबल नहीं है, तो सारी चीज़ें परफेक्ट होनी चाहिए। दैट मीन्स जो करेक्ट आंसर बनेगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ चलते हैं। छोटे बच्चों के दैनिक आहार में कैलोरी की गणना किस आधार पर होनी चाहिए? क्या पूछा है इसने कि छोटे बच्चों में अगर आप कैलोरी को कैलकुलेट कर रहे हैं तो किस बेसिस पर करोगे? बच्चों के आयु उपयुक्त कैलोरी अंतर्ग्रहण पर, children's age appropriate calorie intake की जीरो से एक साल में इतनी होना चाहिए, एक से तीन में इतनी, तीन से पाँच में इतनी, पाँच से सात में इतनी, ऐसी जो हमारी कैटेगरीज होती है। या वसा और मीठे के संयोजन के आधार पर जटिल कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन केवल विटामिन। देखो बच्चों की एज के अप्रोप्रिएट किसी समय ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट चाहिए होता है, किसी समय ज़्यादा विटामिन चाहिए होते हैं, तो उसकी एज के अकॉर्डिंग जो है कैलोरी कैलकुलेशन यहाँ पर होनी चाहिए। दैट मीन्स जो आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए था हमारा option number one, children's age appropriate calorie अंतर्ग्रहण। ओके, चलिए एक चीज मैं आपको दिखा देती हूँ। आईसीडीएस जो है इसमें किन किन लोगों को कवर किया जाता है। सबसे पहले serving children of zero to six year, zero से छह साल के सारे बच्चे आ जाते हैं आईसीडीएस के अंदर। सारी प्रेग्नेंट वुमन जो होती है, जो बच्चे को जन्म देने वाली है, वो सारी आ जाती है, है ना। अब इसमें किशोरी लड़कियां ये सारे आ जाते हैं जो आईसीडीएस के अंदर कंसीडर किए जाएंगे और इनको सारे बेनिफिट्स यहाँ पर दिए जाएंगे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आप यहाँ पर दे सकते, देख सकते हैं। Ministry of women and child development, महिला और बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत इस स्कीम को लॉन्च किया गया है। सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। प्री स्कूल एजुकेशन इसके अंदर आती है, हेल्थ एंड न्यूट्रिशन एजुकेशन दी जाती है, रेफरल सर्विसेज यहाँ पर दी जाती है, जैसे कोई छोटी मोटी बीमारी पता चलती है तो आगे बड़े डॉक्टर से सजेस्ट किया जाएगा, आगे रेफर किया जाएगा, ये सारी चीज़ें इसके अंदर होती है। Time to time health checkups होते हैं, इम्यूनाइजेशन का पूरा ध्यान यहाँ पर इसमें रखा जाता है। तो ये आता है अपना आईसीडीएस के अंदर, किसके द्वारा लॉन्च किया गया अगर कोई विभाग पूछे तो ये विभाग आप ध्यान रख सकते हैं। ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 11, बच्चों के आहार में किसकी मात्रा अधिक होना चाहिए? साबुत अनाज, उच्च फाइबर वाली ब्रेड की, पनीर और स्नैक्स की, परिष्कृत अनाज उत्पाद की, रिफाइंड ग्रेन प्रोडक्ट की, ओनली फ्रूट एंड वेजिटेबल्स की। देखो अकेले फ्रूट वेजिटेबल्स सफिशिएंट नहीं है, केवल रिफाइंड ग्रेन प्रोडक्ट और चीज़ एंड स्नैक्स तो वैसे ही हमारे लिए मतलब एक तरीके से नेगेटिव चीज़ हो गई, ठीक है। तो हम लोग बोल सकते हैं साबुत अनाज, उच्च फाइबर वाली जो ब्रेड है वो चीज़ें यहाँ पर बच्चों के लिए सफिशिएंट होनी चाहिए और उनके डाइट में इन चीज़ों का होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक रहेगा, ठीक है।
नाउ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, छोटे बच्चों के लिए सकारात्मक सेहत क्यों महत्वपूर्ण है? Why is having a positive wellbeing is crucial for young children? इस समय जो है पॉजिटिविटी इतनी ज़्यादा मायने क्यों रखती है, सकारात्मक सेहत इतनी ज़्यादा मायने क्यों रखती है? वाई? यह नकारात्मक संबंधों का समर्थन करने में सहायक होती है, यह उनके संपूर्ण शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है, यह दीर्घकालीन अधिगम लाभों को बढ़ावा देती है, बच्चों को अंतर्मुखी इंट्रोवर्ट बनाने में हेल्प करती है। अब आप खुद सोचो कि अगर इसने पॉजिटिव वेलबींग के बारे में पूछा है, दैट मीन्स जो आंसर होगा वो भी पॉजिटिव टाइप का ही कुछ होगा, है ना। ये चीज़ तो नेगेटिव हो गई, ये नेगेटिव तो नहीं है बट बहुत बाद में उसको बहुत फायदा होगा, लंबे समय के लिए अधिगम अच्छा होगा, इसलिए सकारात्मक होना चाहिए। और बच्चा एक्सट्रोवर्ट होता है तो ज़्यादा अच्छा माना जाता है कि सबसे कम्युनिकेट करता हो। अंतर्मुखी होने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन हम लोग ये कंसीडर करते हैं ना कि बच्चे को शाय नहीं होना चाहिए, काइंड ऑफ चीज़ें, ठीक है। तो अभी अगर मैं इन सब में से करेक्ट ढूंढूं तो केवल करेक्ट क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। थर्टींथ नंबर का क्वेश्चन देखिएगा, childhood obesity can be avoided by encouraging children to. जो बच्चे के अंदर मोटापा होता है उससे बच्चे को कैसे बचाया जा सकता है? आपने देखा हो क्वेश्चन नंबर वन भी यही था, उसने बोला था कि आप क्या करिए, बच्चे को बैलेंस डाइट दीजिए। उसमें पूछा था कि पेरेंट्स बच्चे को कैसे इस चीज़ से दूर रख सकते हैं बच्चों को, है ना। तो हमने बोला था बैलेंस डाइट जो है वो हमारा आंसर था। अब इन्होंने ऑप्शंस चेंज कर दिए हैं और क्वेश्चन पूछा है कि बच्चों को अगर मोटापे से बचाना है तो आप किस चीज़ को इनकरेज करेंगे? अधिक चलने और सक्रिय रूप में खेलने में, वीडियो गेम खेलने में, देखो ये तो वैसे ही नेगेटिव हो गया। आवश्यकता से अधिक भोजन नेगेटिव हो गया। सरल कार्बोहाइड्रेट का ज़्यादा सेवन करेगा तो कार्बोहाइड्रेट केवल एनर्जी देगा तो वो भी नेगेटिव। केवल option number one, move more and play activity जो है, खेल खेल में जो है ये एक्टिविटी करवा कर, move more and play activity करवा कर हम लोग बच्चों को मोटापे से यहाँ पर बचा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखिएगा, बच्चे के मस्तिष्क के विकास में सहायता प्रदान करने के लिए कौन सी चीज सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है? बच्चे का अगर हम लोग चाह रहे हैं कि ब्रेन डेवलपमेंट बहुत अच्छे तरीके से हो तो किस चीज पर फोकस किया जा सकता है? खाने की उचित आदतें, नियमित शारीरिक गतिविधियां, जटिल मानसिक व्यायाम, पौष्टिक और संतुलित भोजन। सिंपल सा क्वेश्चन है कि ब्रेन का विकास करना है तो क्या चीजें, ईटिंग हैबिट प्रॉपर होने चाहिए, regular physical activity, complex mental, देखो ये वाली तो हेल्प नहीं करेगी, न्यूट्रिशन एंड बैलेंस मील यहाँ पर होना चाहिए, वही बैलेंस डाइट यहाँ पर हो, तो हम लोग बोल सकते हैं ये ज़्यादा सूटेबल है। ऑप्शन नंबर डी कि पौष्टिक और संतुलित भोजन बच्चे को यहाँ पर दिया जाए, जो बच्चे को काफ़ी हेल्प करेगा ग्रो करने में, उसके ब्रेन के डेवलपमेंट होने में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को देखिएगा, नवजात शिशु के लिए प्रतिदिन कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है? one twenty to one forty kilo calorie per KG per day, ठीक है, hundred to one twenty, one hundred to one fifty, one fifty to two twenty. देखो इसमें कई सारी चीज़ें होती है जो हम लोग ये ध्यान रख सकते हैं कि अलग-अलग जगह, जैसे अभी मोस्ट कॉमन इंडिया की बात करूँ तो एफ ए ओ की बात कर लूँ या आई सी डी एस की बात कर लूँ, तो उसमें कुछ कंडीशंस दी हुई रहती है। तो लगभग हम लोग बोल सकते हैं कि जो छोटे बच्चों के लिए रहता है 100 to 120 kilo calorie per KG per day यहाँ पर रहता है। जो नवजात शिशु, जो न्यू बॉर्न चाइल्ड है, उसके लिए ये सफिशिएंट है, ठीक है। फिर जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे ये चीज़ें हम लोग बोल सकते हैं कि धीरे धीरे जो है कम होती जाएगी, ठीक है। इसमें और दूसरी चीज़ें यहाँ पर ऐड होती जाती है। तो अभी हम लोग इस क्वेश्चन के लिए ये बोल सकते हैं कि प्रतिदिन यहाँ पर कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होगी, तो 100 टू 120 किलो कैलोरी पर केजी पर डे यहाँ पर सफिशिएंट है, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक आपको सारे क्वेश्चन? बिल्कुल बेसिक 15 क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पर कंप्लीट किए हैं आपके डिसिप्लिन 1 से। ओके, इसमें एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ। ये वाली चीज़ बहुत डिटेल में पूछी जाती है, इवन यदि आप एफएस वगैरह के लिए तैयारी कर रहे हैं तो ये अपने आप में एक पूरा एक चैप्टर है, ठीक है। तो इसको बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इसके नोट्स भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आप ऐप पर हैं तो फ्री स्टडी मटेरियल में जाकर PREVIOUS YEAR PAPER में इसके कई सारे क्वेश्चंस भी देख सकते हैं और इसके नोट्स भी आपको वहीं पर मिल जाएंगे। तो आईसीडीएस जो है हमारा एकीकृत शिक्षा वाला, इसको ज़रूर से एक बार रीड कर लीजिएगा, ठीक है। चलो एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ जो इम्पोर्टेंट है। अभी तो इसमें पूछा था कि नवजात बच्चे के लिए कितना आवश्यक है, तो हमने बोला था 100 टू 120 किलो कैलोरी पर केजी पर डे सफिशिएंट है। ये 100 टू 120। अगर 1 से 3 है तो 90 से 100 सफिशिएंट है, 4 से 6 साल को 80 से 90, 7 से 10 को 70 से 75 एनर्जी है ना, ऊर्जा की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। 15 प्लस ईयर तो 45 टू 50 किलो कैलोरी पर केजी पर डे यहाँ पर सफिशिएंट होता है। ओके, तो ये टॉप 15 क्वेश्चन डिसिप्लिन 1 के हम लोगों ने यहाँ पर कंप्लीट कर लिए हैं। आई होप कि ये सेशन आप लोगों को अच्छा लगा हो। कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा और इसी तरीके से रेगुलर वीक में आपकी क्लासेस रहेगी इसी समय पर, ठीक है। हम लोग अब इसमें कुछ टॉपिक वाइज क्लासेस भी इंक्लूड करने वाले हैं, जैसे आईसीडीएस पर एक क्लास हो गई है ना, ऐसे करके हमारा ईसीसी पर एक क्लास हो गई, तो वो क्लासेस भी आप ज़रूर से विजिट करिएगा, ठीक है। और यदि इसके अलावा भी आपको और कोई हेल्प चाहिए तो ज़रूर से कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा। किसी स्पेसिफिक टॉपिक को भी पढ़ना है तो वो भी आप मेंशन यहाँ पर कर सकते हैं। ओके, इसके अलावा साइंस की शाम को 6 बजे लाइव क्लास रहती है, उसे भी आप ज़रूर से ज्वाइन करिएगा। चलिए सेशन को ओवर करते हैं, मिलते हैं हम लोग अपनी अगली क्लास में। Thanks for watching.